आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गुजरात की एक बहुत ही फेमस स्ट्रीट फूड, जिसे bhungrabatata या लसणिया बटेका के नाम से जाना जाता है। इसे बनाने में आपको मैक्सिमम 10 मिनट लगेंगे। तो चलिए ऐसी मज़ेदार और टेस्टी bhungrabatata की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए हम सबसे पहले फ्राइम्स को फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने कलरफुल फ्राइम्स ले लिए हैं, ये आपको आसानी से मार्केट में मिल जाते हैं, जिसे गरम तेल में डालकर फ्राई कर लेना है। इस तरह हम सारे फ्राइम्स को फ्राई कर लेते हैं और इस तरह से डालकर तुरंत ही फ्राई करके निकाल लेना है। तो यहाँ पर हमने सारे फ्राइम्स को फ्राई कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब दूसरी तरफ मैंने एक कढ़ाई ले ली है, जिसमें हम एक चम्मच ऑयल डाला है। अब हम इसमें हाफ टी स्पून जीरा ऐड करेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे और इसे हल्का सा सोते करेंगे। अब हम इसमें मिर्ची वाला पानी डालेंगे। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर में थोड़ा सा पानी डालकर मिक्स करके ले लिया है। अब हम इसमें वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। अब इसमें स्वादानुसार नमक ऐड करेंगे। अब इसे मिक्स करेंगे। अब इसमें एक कप उबले हुए आलू को डालेंगे, जिसे मैंने उबाल कर कट करके ले लिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करके आलू को सारे मसालों से कोट करेंगे। तो यहाँ पर हमारे स्पाइसी आलू रेडी है। तो अब हम इसे सर्व करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक थाली ले ली है, जिसमें हम स्पाइसी आलू को डालेंगे और उसे फ्राइम्स के साथ सर्व करेंगे, जिसे हमने पहले फ्राई कर लिया था। तो यहाँ पर हमारी चटपटी आलू और क्रिस्पी फ्राइम्स तैयार है, जिसे गुजराती में bhungrabatata बोलते हैं। तो आज की हमारी ये bhungrabatata की रेसिपी आप ज़रूर से ट्राई करना और फिर कमेंट में बताना कि आपको ये आज की हमारी bhungrabatata की मज़ेदार रेसिपी कैसी लगी। और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और बाजू में एक छोटी सी घंटी आएगी, उसे भी प्रेस करें ताकि नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए अब मिलते हैं ऐसी एक नई और यूनिक रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.